हाइना यानि लकडबका अफ्रिका के खतरनाक और जानलेवा शिकारियों में से एक वूल्फ यानि भेडिया दुनिया के कई भागों में पाने जाने वाले चालाक और शातिर शिकारी क्या होगा अगर एक स्पॉर्टेड हाइना की भिड़त एक ग्रेव उर्ष से हो कौँ जितेगा आईए इस वीडियो में हम जानते हैं ये दोनों प्राणी ओडर कार्निवोरा में आते हैं बहले ही कई लोगों को हायना जो है वो कुत्तों जैसे लगते हो पर इनका सब ओडर फेली फो में आ है बदलब इनके कई सारे वीचेस्ताय बिल्लियों से मिलती है स्पोर्टेड हैनास मध्य अफ्रीका से लेकर दक्षिने भागों तक पाये जाते हैं और ग्रेव वुल्फ दुनिया के कई भागों में पाये जाते हैं जो पृत्वी के एक्वेटर के उपर है पर ये अफ्रीका में नहीं पाये जाते हैं स्पोर्टेड हायना का वजन 40 से लेकर 60 किलो तक हो सकता है जबकि ग्रेव वुल्फ का वजन 40 से लेकर 50 किलो तक हो सकता है स्पोर्टेड हायना की खंदे तक की उचाई 36 इंच तक हो सकती है जबकि ग्रेव वुल्फ के खंदे तक की उचाई 33 इंच तक हो सकती है स्पॉर्टेड हैना के शरिल की लंबाई 65 इंच तक हो सकती है जबकि वुल्फ के जून को वुल्फ पैक आयाता है जिसमें 5 से लेकर 25 सदस से हो सकते हैं स्पॉटेड हैना के कैनाइन दात 2 इंच तक लंबे हो सकते हैं और ग्रे वुल्फ के कैनाइन दात 2 इंच तक लंबे हो सकते हैं पर Spotted Haina के Canines काफी मजबूत और मोटे होते हैं Spotted Haina का Bite Force 1100 P.I.C. तक हो सकता है जफकि Gray Wolf का Bite Force 440 से लेकर 500 P.I.C. तक हो सकता है Spotted Haina की दोडने की रफ़तार 60 किलो मेटर प्रति गंटे तक हो सकता है जफकि Gray Wolf के दोडने की रफ़तार 50 से लेकर 60 किलो मेटर प्रति गंटे तक हो सकती है Spotted Haina के बुद्धी मत्त की तुलना ओरैंग उटान और गोरिला जैसे वन मानो से की जाती है जफकि Gray Wolf भी काफी जादा अकलमंद होती है जो एक भेतरिन टीमवर्क में शिकार करते है Spotted Haina और वुल्फ दोनों भी मासाहरी प्राणी है और दोनों भी जूड में शिकार करते है पर Spotted Haina जादा तर रात में सक्रिय रहते है और Gray Wolf जादा तर मंद उजाले में शिकार करते है Spotted Haina बारा साल तक जिन्दा रह सकती जबकि Gray Wolf सिर्फ आठ साल तक जिन्दा रह सकती तो अगर एक Spotted Matriarch Haina और Alpha Male Gray Wolf में भीड़त हो तो कौन जितेगा और इसका जवाब है Spotted Haina वुल्फ के मुकाबले Haina ना ही सिर्फ मजबूत पिकाव और जिद्धी होते है बलकि उनके जबड़ी भी काफी खतरनाक होते है हाइनास की बुद्धी मत्ता और एक दुसरे से संपर्क करने की शैली वुल्फ के मुकाबले काफी बेधरिन होती है अफरीका के जंगलों में हर रोज इनका मुकाबला शेरों से होता है जो हाइनास के मुकाबले काफी ज़्यादा बड़े और खतरना होते है और कही बार ये शेरों का शिकर भी छीन लेते है बुल्फ जिन चंगलों में पाए जाते है वहाँ पर इनका मुकाबला शेर जैसे बड़े शिकरी जानवरों की जून के साथ नहीं होता और हाइनास का नाइट विजन और सूने की शम्ता भी बुल्फ के मुकाबले काफी ज़्यादा शक्ति चाली होती है ऐसे और वीडियोज देखने के लिए सब्स्क्राइब कीजिए वाइल लाइफ बैटल्स